प्रवार विधान सभा की दो खाली हुई सीटो पर उपचुनाब होने वाले हैं और उपचुनाब को लेकर के गहमा गहमी का मोहल बना हुआ है सियासत गर्म हैं कॉंग्रेस और आरजेडी आमने सामने हैं कह सकते हैं कि महा गठबंधन में तूट हो गई है जिहां तारापूर और कुसेसुरस्थान उपचुनाब में सीटों की दावेदारी को लेकर के कॉंग्रेस और आरजेडी के बीच चल रही रसा कसी अब खुलकर सामने आ गई है कुसेसुरस्थान सीट पर राज़त के दावों के बाद कॉंग्रेस ने भी वहां से उमिदबार की घोसना कर दी है वहीं रविवार को पटना पहुचे बिहार कॉंग्रेस प्रभारी भक्त चरंदास लालो यादब की पार्टी आरजेडी के खिलाफ मोर्चा खोलते नजर आए मीरिया से बाचीत के दौरान भक्त चरंदास ने कहा कि हो सकता है कि आरजेडी ने हमसे बड़े दल के साथ गटबंधन कर लिया हो या फिर करना चाहती हो कॉंग्रेस के इस बयान के बाद सियासी गलियारे में कई तरह की चर्चाएं हो रही है रविवार को पतना पहुँचे बिहार कॉंग्रेस के प्रभारी भक्त चरंदास ने कॉंग्रेस निताओं के साथ मीटिंग के बाद मीरिया से बाचीत की इस दौरान आरजेडी पर बड़ा आरूप लगाया उन्होंने कहा कि आरजेडी ने गटबंधन धर्म को तोड़ा है हो सकता है राजत का किसी और बड़े दल के साथ गटबंधन हो गया हो या फिर होने वाला है इसलिए वे हमारा साथ छोड़ना चाहते हैं उन्होंने कहा कि हम तो आरजेडी का साथ नहीं छोड़ना चाहते है इसके साथ ही उन्होंने यह भी क्लियर कर दिया कि दोनों सीटों पर कॉंग्रेस मजबूती से चुनाब लड़ने जा रही है उन्होंने यह दावा किया है कि दोनों सीटों पर कॉंग्रेस की जीत सुनिश्रित है जी हाँ तो कॉंग्रेस दोनों सीटों पर जीत रही है भाक्त चरंदास ने आज ये वादा किया है और तेजस्पी आदब की पार्टी लालो परसाद आदब की पार्टी आरजेडी पर बड़ा गंभीर आरोप भी लगाया है साफ कहना है भाक्त चरंदास का कि कॉंग्रेस का साथ इसलिए आरजेडी छोड़ना चाहती है क्योंकि कॉंग्रेस के साथ अब नहीं रहना चाहती है आरजेडी आरजेडी का किसी बड़े दल के साथ बड़े पार्टी के साथ गटवंधन हो गया है या फिर होने वाला है इसल हमने निभाय है उनके साथ और आज हमारे साथ नहीं देना चाहते हैं हमारा 19 उनको जरूरत नहीं है शबाल है तो हमारा 19 जरूरत नहीं तो कोई बड़ा दल का उनको समर्थन है क्या है कौन सा है उदाल क्या 19 विधायक अपने समर्थक विधायक को कोई छोड़ देता है कि छोड़ने का समय है एक सीट के लिए अगर इसकी सीट के लिए चोड़ नहीं तो उस्टे राजनीदी क्या है यह भी तो सपस्ट कर चुकी है कि हम डमी चेहरों के साथ नहीं चुनावी मदान में आना चाहत एक इसका मझुन हैं विछले चुनाव में भी हमारा चैहरा क्या यह को नहीं है और शोख राम जी तेस हैं पांच बार वहाँ चुनाव लड़ चुके हैं क्या उसक långड कहेंगे तो इस चुनाव निर्मान करेगा यह चुनाव निर्ने करेगा कि गड़बंधन क्या होगा अभी चुनाव परचार के लिए अभी काफी वक्त है तो क्या ऐसे में कोई रणेनिती असना लगाए जाएगा कि महागडबंधन एक जूट हो करके आपसे भी लड़े महागडबंधन के घटक को बाकी घटक को सोचना चाहिए कि हमारे प्रती अन्या हुआ है जो विचार धारा पे हम लोग एक होए थे तो सुन लिया आपने भक्त चरंदास के स्तरह से आरजडी के खिलाफ बाते कहते नजर आए साथ ही उन्होंने यह भी साफ कहा है कि हमारे पार्टी के नेता राहूल गांधी की राय थी कि पार्टी आरजडी के नत्रित्व में काम करें लेकिन नित्रित्व ही अपने घटक को कमजोर करना चाहता है तो हम कैसे काम करेंगे अपने घटक को हर कोई मजबूत करना चाहता है भक्त चरंदास ने कहा कि हमारा मकसद उनको कमजोर करने का नहीं यानि कि राज़त को कमजोर करने का नहीं लेकिन हो सकता है आरज़ेटी हमें कमजोर करना चाहती हो यहां तो भक्त चरंदास के तेवर आज काफी गर्म नजर आए और भक्त चरंदास आज RGD की खिलाफ ही पूरी बाते बोलते नजर आए कह सकते हैं कि खिलाफ हो गए है भक्त चरंदास खिलाफ हो गई है कॉंग्रेस RGD के अगर आपको ये ख़बर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा फेस्बूक पेच भी लाइक और फॉलू कीजेगा ताने बाद